Hello everyone, welcome back again. तो चलिए बनाते हैं आज ये शेजवान चिली पेस्ट या schezwan sauce घर पे। तो उसके लिए मैंने ये कश्मीरी रेड चिली ले ली है ऑलमोस्ट 200 ग्राम। उसको हमने भिगा के रखा था, उसका पेस्ट बना देंगे। अब हम ऑयल हीट करेंगे। 100 एम एल ऑयल लिया है मैंने पैन में, इसको गर्म होने देंगे। इसमें ऐड हो रहा है 50 ग्राम चॉप किया हुआ गार्लिक। इसको हमने सौते कर लेना है, अच्छे से पका लेना है लो फ्लेम पे, ताकि कच्चापन निकल जाए। इस तरीके से चला लेना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चॉप किया हुआ, फाइनली चॉप किया हुआ जिंजर, वो भी ऑलमोस्ट 50 ग्राम्स ही है। तो इसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है आपस में। इसको इस तरीके से मसाले को पका लेना है अच्छे से लो फ्लेम पे। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं 30 ग्राम क्रश किया हुआ शेजवान पेपर्स। तो इसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर देना है और आपस में सभी को लो फ्लेम पे कुक करना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये अच्छे से हो चुका है। तो अब इसमें ऐड कर देंगे जो हमने चिली पेस्ट ऐड कर बनाया था 200 ग्राम, तो वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करना है अच्छे से और इसको हमने लो फ्लेम पे कम से कम 25 से 30 मिनट तक पकाना है, तब तक जब तक इसमें से सारा पानी जो है बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए और सिर्फ ऑयल ही ऑयल रहना चाहिए। तो अच्छे से लो फ्लेम पे इसको पका लेना है इस तरीके से चलाते हुए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुका है हमारा ऑयल, इसमें से काफ़ी सेपरेट हो चुका है। इसमें मैं ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून लाइट सोया सॉस का और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे वेज ब्रॉथ पाउडर 2 टेबलस्पून। नमक ऐड करना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और अच्छे से कुक करना है 5 से 10-15 मिनट तक, ताकि अच्छे से ऑयल सेपरेट हो जाए और इसका जो वो पानी है बिल्कुल मॉइस्चर एकदम ख़त्म हो जाना चाहिए। तो फिर आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिज के अंदर। तो ये देखिए, ये हमारा होममेड schezwan sauce जो है बनके तैयार हो गया है। होप आपको वही पसंद आया होगा। Thank you for watching. Please do like, share and subscribe.